अस्सलाम वालेकुम। आज हम Photoshop पे काम करेंगे। ये बिल्कुल कैनवा से मिलता जुलता ही है। ज़्यादातर चीज़ें जो हमने वहाँ पे जैसे कर रहे थे, जो जैसे वहाँ पे होनी थी वैसी इस पे भी हो रही होंगी। सब कुछ सेम ही चल रहा होगा। बस हाँ ये है कि ये थोड़ा सा ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, थोड़ा ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है उससे फ़ोटो कैनवा से, ये जो Photoshop जो है। लेकिन इसके फिर फ़ायदे भी हैं कि इसके ऊपर फिर ज़्यादा काम हो सकता है, ज़्यादा चीज़ें एडिट हो सकती हैं, ज़्यादा आपको फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है इसके अंदर, आपके पास ज़्यादा कंट्रोल होता है कि आप क्या क्या चीज़ें चेंज कर सकते हैं। उसके अंदर फिर प्रीमियम और उसका मसला आ रहा था कि आपको पे करना पड़ रहा था काफ़ी सारी चीज़ों के लिए, इसके अंदर आपको ऐसा नहीं करना पड़ रहा होगा। तो आप जब Photoshop खोलेंगे तो बेसिकली ये या तो आपके पास आ रहा होगा, या तो ऐसी स्क्रीन आ रही होगी, या फिर आपके पास जो है ये ऐसा कुछ नज़र आ रहा होगा। मतलब ये बीच वाला छोड़ दें, बाकी सब जो है पूरा इंटरफेस इस तरह का आ रहा होगा। तो ये पूरा हमारा, अगर नहीं आ रहा तो आप विंडोज़ में जाके यहाँ वर्क स्पेस में जाके ये इसेंशियल्स या डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर देंगे तो एग्जैक्ट जैसा मेरा आ रहा है एग्जैक्ट ऐसा ही आपका भी आ रहा होगा। तो सबसे पहले हम इसके टूल्स पे बात करेंगे कि क्या-क्या टूल्स इसके अंदर होते हैं। टूल्स पहली बात तो सारे यहाँ पे आ रहे होते हैं लेफ़्ट पे, ये सारे टूल्स हैं, ये जितने भी हैं ये सारे टूल्स यहाँ पे आ रहे होते हैं। टूल्स की प्रॉपर्टीज़ जो हैं यहाँ पे आ रही होती हैं, जितनी भी टूल्स की प्रॉपर्टीज़ हैं वो सारी यहाँ पे आ रही होंगी। थोड़ी बहुत यहाँ पे आ रही होती हैं, जैसे टेक्स्ट वगैरह ये सब ये यहाँ पे आ रहा होगा, टेक्स्ट का, पैराग्राफिंग का, पैराग्राफिंग का ये आ रहा। तो बेसिकली अभी तक जो हमने देखा है वो कि टूल्स यहाँ पर हैं और उनकी प्रॉपर्टीज़ या तो यहाँ पर आ रही होंगी या फिर यहाँ पर आ रही होंगी। उसके अलावा जो आपकी लेयर्स, चैनल्स, पाथ्स, ये जो सारे हैं ये इस तरफ आ रहे होते हैं। अच्छा, हम चैनल्स पे इतना नहीं जाएंगे क्योंकि चैनल्स बेसिकली ज़्यादातर तब काम आते हैं जब आपको कलर्स में डिफ्रेंशिएट करना होता है या एडिटिंग के काम आते हैं। हम जो है वो ज़्यादातर ग्राफिक डिज़ाइनिंग पे फोकस कर रहे होंगे, तो वो हमारा चैनल से इतना वास्ता नहीं पड़ेगा, लेयर्स पे ही हम काम कर रहे होंगे। लेयर्स सारी यहाँ पे आ रही होती हैं। वही जैसे मैंने कैनवा में आपको बताया था कि कैनवा के अंदर जैसे आपका अलग-अलग वो ब्रिंग फॉरवर्ड और ब्रिंग टू फ्रंट इस तरीके से जैसे काम हो रहा था, वो हम बेसिकली अब सारा काम लेयर्स में कर रहे होंगे कि लेयर कौन सी ऊपर है कौन सी लेयर नीचे है, वो हम यहाँ से ये इस एरिया के अंदर हम वो सारा काम कर रहे होंगे। तो सबसे पहले टूल्स पे आते हैं कि कौन सा टूल किस लिए यूज़ होता है। ये मूव टूल होता है। ये अगर जैसे आपका कोई भी, मैं एक सिंपल सा ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ यहाँ पे, ये एक सिंपल सा सर्कल है, ये एक ब्लैक कलर का सर्कल है। मूव टूल मैंने अब सेलेक्ट कर लिया, यहाँ पे लेफ़्ट क्लिक करके मैंने मूव टूल सेलेक्ट कर लिया। तो इसे अब मैं कहीं पे भी मूव कर सकता हूँ। ये मैं इसे कहीं पे भी मूव कर सकता हूँ, जहाँ चाहे मैं इसे मूव कर सकता हूँ। अब ये मूव टूल का काम होता है। यहाँ पे मैं मूव कर लिया, कहीं पे भी मूव करने के लिए मूव टूल यूज़ होता है। नाम से ही पता चल रहा है, बस वो उसका काम बस किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव करना होता है। अच्छा, आपने जैसे देख लिया कि यहाँ पे लेयर्स में भी अब हमारे पास जो है ये इलिप्स जो है, जो मैंने ये सर्कल, ये जो ऑब्जेक्ट जो हमने बनाया है, जो हमारे कैनवा के अंदर बेसिकली एलिमेंट्स थे, वो जो है वो यहाँ पे जैसी मैंने इसे बनाया तो यहाँ पे भी ये लेयर्स में भी ऐड हो गया। अच्छा, ये आप अगर चाहें तो इसे अनलॉक कर दीजिएगा, ये इसका बाद में मैं बताऊंगा कि इसे अनलॉक हम क्यों करते हैं। अभी फ़िलहाल आप बस ये देख लें कि हमारे पास दो लेयर्स हैं, एक ये बैकग्राउंड लेयर है जो कि बेसिकली ये वाइट वाली लेयर है, और एक हमारे पास है ये एलिमेंट जो हमने बनाया था सर्कल बेसिक से। अब क्योंकि सर्कल जो है वो ऊपर है तो इसलिए ये इसके ऊपर नज़र आ रहा है। अगर मैं इसे ड्रैग करके इसके नीचे ले जाऊंगा तो ये वाली लेयर ऊपर आ गई, वो सर्कल इसके पीछे छुप गया। अभी वो गायब नहीं है, अगर मैं इसे इस पे से हटाऊं तो सर्कल वहीं का वहीं है, लेकिन वो हमें नज़र इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि वो इसके पीछे चला गया है, इस लेयर के पीछे। तो उसे वापस से ऊपर ले आते हैं। ये मूव टूल से मुझे अब अंदाज़ा है कि अब आप लोग को समझ आ गया होगा कि मूव टूल का बेसिक काम क्या है। ये फिर जो होता है रेक्टेंगुलर मार्की टूल होता है, इसका अंदर ये बेसिकली सिलेक्शन के लिए यूज़ होता है। अगर आपको दो तीन चीज़ें एक साथ सेलेक्ट करनी हो, जैसे मेरे पास एक सर्कल ये है, एक सर्कल मेरे पास ये है, अब मुझे इन दोनों को सेलेक्ट करना है, तो एक तरीका तो ये होता है कि मैं कंट्रोल या शिफ्ट दबाते हुए यहाँ से दोनों की लेयर सेलेक्ट कर लूँ, तो ये मेरे पास दोनों सेलेक्ट होगा। मैं मूव करूँगा तो ये दोनों मूव होंगे। दूसरा तरीका तो ये जो है ये होता है हमारे पास रेक्टेंगुलर मार्की टूल। अच्छा, यहाँ पे जो है वो ये आर्ट बोर्ड टूल भी है, लेकिन इसका कोई एज सच इतना ज़्यादा यूज़ नहीं होता। यहाँ पे आप अगर राइट क्लिक करेंगे इन दोनों, इस पर भी जैसे राइट क्लिक कर रहे हैं तो और ऑप्शन आ रहे हैं, इस पर भी आप राइट क्लिक करेंगे ना, छोटा सा एरो नज़र आ रहा है, इसका मतलब होता है कि इसके अंदर और टूल्स हैं इसके अंदर। तो rectangular marquee tool, elliptical marquee tool, ये और भी टूल्स हैं। हम अभी रेक्टेंगुलर पे ही बात करते हैं, ये बेसिकली बस सर्कल के लिए हो जाता है, तो ये जो है रो और कॉलम के लिए। तो बेसिकली काम सबका एक ही होता है, बस शेप का फ़र्क होता है। तो हम पहले इसी पे ही काम करते हैं। अब जैसे मैं इलिप्स वन पे हूँ, तो अगर मैंने ये सेलेक्ट करा और मुझे इस सर्कल में से ये रेक्टेंगुलर पोर्शन कट कर देना है, तो अगर अभी मैं कट करूँगा तो ये कट नहीं होगा। ये इसलिए कट नहीं होगा क्योंकि अभी हमारे पास ये ये एक वेक्टर है, ये जो है हमारे पास ये एक वेक्टर है, ये एक सर्कल जो है वो हमारे पास एक वेक्टर है। वेक्टर बेसिकली ये होता है कि उस ऑब्जेक्ट को, अभी मैं इसे डीसेलेक्ट करता हूँ, उस ऑब्जेक्ट को आप कितना भी बड़ा छोटा कर लें, कितना भी बड़ा छोटा कर लें, उसका, उसके पिक्सल्स नहीं फटते, क्यों मैथमेटिकल फार्मूलाज पे बेस्ड होती है वो शेप, तो उसके पिक्सल्स नहीं फट रहे होते। वो आप कितनी ही इसका साइज़, कितने ही आप इसका साइज़ बढ़ा लेंगे, इसके जो वो हैं पिक्सल्स हैं वो आपको हाई डेफिनेशन में ही नज़र आते रहेंगे। देखें कोई पिक्सल्स नहीं फट रहे हैं इसके, ये अभी भी वैसी बिल्कुल सर्कल है। नहीं तो अमूमन अगर हम किसी पिक्चर को इनलार्ज करते हैं तो उसके पिक्सल्स फट जाते हैं, लेकिन वेक्टर में यही फ़र्क होता है कि उसके पिक्सल्स नहीं फटते। तो इसे एडिट करने के लिए हमें सबसे पहले जो है इसे या तो स्मार्ट ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करना पड़ेगा या फिर हमें इसे लेयर को रेस्टराइज करना पड़ेगा। उसका आसान तरीका ये होता है कि आपने राइट क्लिक करा और यहाँ पे रेस्टराइज लेयर का भी ऑप्शन आ रहा है, कन्वर्ट टू स्मार्ट ऑब्जेक्ट का भी ऑप्शन आ रहा है। तो फिलहाल हम रेस्टराइज कर देते हैं। मैं इन दोनों में फ़र्क बाद में बताऊंगा कि इन दोनों में क्या फ़र्क है, कि रेस्टराइज का क्या, अ, में क्या होता है और स्मार्ट ऑब्जेक्ट में क्या होता है। यहाँ पे इलिप्स टू को भी हम रेस्टराइज कर देते हैं। अब ये एक इमेज बन गई है। अब अगर मैं इसका अभी तो अगर थोड़ा बहुत साइज़ बढ़ाऊंगा तो तो फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर मैं इसका बहुत ज़्यादा साइज़ बढ़ाऊंगा तो फिर इससे, अ, ये फिर पिक्सल्स इसके फटना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि अब ये एक, अ, इमेज बन गई है, ये जो है ऑब्जेक्ट जो है मेरा। खैर अभी तो मैंने इसका साइज़ छोटा करा है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। अब समझे मुझे इसके अंदर से एक स्क्वायर कट करना है या रेक्टेंगल कट करना है, तो मैंने ये सेलेक्ट करा और ये मैंने लेयर वाया कट कर दिया। तो अब अगर आप देखें तो ये वो स्क्वायर है जो मैंने कट करा है, और अगर मैं ये वाली लेयर छुपा दूँ तो ये इस सर्कल में से ये रेक्टेंगल जो है कट हुआ हुआ है। अगर मैं मूव करके दिखाना चाहूँ तो ये रहे वो दोनों ऑब्जेक्ट्स, एक ये है मेरा जो कि सर्कल था जिसके यहाँ से मैंने स्क्वायर कट कर लिया, और ये रहा वो स्क्वायर जो कि मैंने कट करा है। अच्छा, वापस आ जाते हैं अपने इस पर। जैसे ये एक सिलेक्शन के लिए टूल होता है, ये रेक्टेंगुलर मार्की टूल, इसी तरीके से सिलेक्शन के लिए और भी बहुत सारे टूल्स होते हैं। अब आपको इसका भी पता चली होगा ये सर्कल है तो ये ज़ाहिर सी बात है फिर सर्कल के अंदर ये काटेगा, तो इसे बताने की कोई ऐसी ज़रूरत नहीं है। ये भी सिलेक्शन के ही टूल्स होते हैं, ये lasso tool, polygonal lasso tool, magnetic lasso tool. ये आप राइट क्लिक करेंगे तो आपके पास ये तीन ऑप्शन आ जाएंगे। इस पर आप राइट क्लिक करेंगे तो ये तीन ऑप्शन आपके पास सामने आ जाएंगे। लासो टूल जो होता है वो ये बेसिकली सिलेक्शन के लिए ही होता है, लेकिन ये फ्री हैंड होता है। अब जैसे मैं अगर यहाँ पे कोई सिलेक्शन बनाना चाहूँ, जैसे मैंने इसे यूँ करके देखें, ये बिल्कुल फ्री हैंड है, मैं जो भी बनाना चाहूँगा ना वो इसके अंदर बन जाएगा।
ये मेरी सिलेक्शन बन गई। ये मैंने वही राइट क्लिक करके कट कर लिया। तो अगर अब आप देखना चाहें तो ये ये वो है जो कट हुआ हुआ है इसमें से, और ये वो है जो मैंने कट करा है इसमें से। इसी तरीके से पॉलीगोनल लासो टूल होता है। पॉलीगोनल लासो टूल के अंदर क्या होता है कि जैसे वो बिल्कुल फ्री हैंड था, ये भी फ्री हैंड होता है, लेकिन ये लाइंस में काटता है। जैसे ये मैंने यहाँ पे इसका पहला पॉइंट सेट कर दिया, अब ये यहाँ तक जो है ना, ये बिल्कुल फ्री हैंड नहीं है, जैसे उसके अंदर बिल्कुल फ्री हैंड हम आ रहे थे, इसके अंदर ये स्ट्रेट लाइंस जो हैं वो कट करती हैं। तो अगर जैसे मुझे ये शेप काटनी है तो तो ये इस तरीके से कट हो जाएगा। तो इसमें फ़र्क मुझे अंदाज़ा हो गया, अब आपको समझ में आ गया होगा कि लासो टूल बिल्कुल फ्री हैंड होता है, ये जो है बेसिकली लाइंस में काटता है। मैग्नेटिक लासो टूल जो है वो फ्री हैंड होता है, लेकिन आपकी जो शेप है उससे या कलर है उससे जो है वो चिपकता चला आता है। अब मुझे नहीं पता वो इस पे काम करेगा या नहीं करेगा, लेकिन ये जब हम फ़ोटो एडिट कर रहे होंगे कोई तो तो ये जैसे देखें, बल्कि काम कर रहा है इस पर ये। अब जैसे देखें मैं इतना दूर आ गया हूँ इससे, लेकिन ये उसकी बाउंड्री पर ही चल रहा है। अगर बहुत दूर आ जाऊँगा तो ज़ाहिर सी बात है नहीं चलेगा, बहुत दूर आ गया तो नहीं चल रहा। लेकिन अगर जैसे मैं इतना करीब करीब अगर चल रहा हूँ तो उसकी बाउंड्री पर ही खुद ही से देखें ये उससे चिपकता जा रहा है। मैग्नेटिक का नाम से ही लग रहा है कि इसका ये काम होगा। तो अगर मैं थोड़ा बहुत भी दूर दूर जा रहा हूँ तो वो उसी उसमें कट कर रहा है। अगर बहुत दूर आ गया तो नहीं करेगा, लेकिन वो बेसिकली ये कलर्स में डिफ्रेंशिएट करता है कि पीछे जो है वो आपके वाइट है, यहाँ पे खैर ये तो लेयर ही अलग है, लेकिन अगर जैसे सेम लेयर भी अगर होती है तो भी ये वो कलर्स में डिफ्रेंशिएट करता हुआ कट कर रहा होता। ये आपकी सिलेक्शन हो गई। ये मैग्नेटिक लासो टूल है, इसका ये काम होता है। अब हम हर चीज़ कट कर करके नहीं देखेंगे, हमें पता है क्या करके दिखाएगा वो तो, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट ये आपके पास आ रहा होगा। ये भी सिलेक्शन टूल होता है, ये क्विक सिलेक्शन टूल कहलाता है। क्विक सिलेक्शन टूल के अंदर फिर magic wand tool, object selection tool. अच्छा, ऑब्जेक्ट सिलेक्ट तो बेसिकली इसका काम ये होता है कि ये जो है आपके अगर सेम लेयर पे चीज़ें हैं, ये अभी हमारे पास तो लेयर्स अलग अलग हैं, ये भी बेसिकली फ़ोटो एडिटिंग में ज़्यादा काम आता है कि, कि अगर एक ही लेयर के अंदर जो सारी चीज़ें तो ये कलर्स के बेसिस पे उन्हें स्क्वायर के फॉर्म में सेलेक्ट कर लेते हैं।
अभी तो ये नहीं कर रहा है क्योंकि एक ही लेयर हमारे पास है, लेकिन वैसे जो है ये उसके लिए काम आता है। क्विक सिलेक्शन टूल जो है वो बेसिकली वो भी कलर के बेसिस पे सेलेक्ट कर रहा होता है, लेकिन ये आपको जो है ना जैसे आगे हमें और ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा, या मैं कोई फ़ोटो इसके अंदर इंपोर्ट कर लेता हूँ तो आपको मैं ताकि समझा सकूँ कि ये बेसिकली इसका काम क्या होता है क्विक सिलेक्शन टूल का। तो अच्छा, फ़ोटो अगर कोई आपको इंपोर्ट करनी हो तो वो इंपोर्ट कैसे होती है? यहाँ पे आप फाइल में आए, या तो आपने ओपन करा या फिर आपने प्लेस एम्बेडेड किया। ओपन और प्लेस एम्बेडेड में फ़र्क क्या है, अगर आप ओपन करेंगे तो वो बेसिकली आपको यहाँ पे एक नई उसके अंदर टैब के अंदर ही ओपन होएगी। वो आप चाहें तो आप मूव टूल से ले आ सकते हैं वहाँ पे। ये मैंने मूव टूल से यहाँ पे, मैं यहाँ पे ले आया उसी फ़ोटो को। लेकिन अगर आपको डायरेक्टली इसी के अंदर जो है वो डालनी हो फ़ोटो तो आप फाइल में गए, आप प्लेस एम्बेडेड आपने क्लिक करा, आपने ये सेलेक्ट करी और प्लेस कर दिया, तो वो इसी डायरेक्टली इसी टैब के अंदर जो है वो फ़ोटो को ले आएगा। अब ज़ाहिर सी बात है इसके पिक्सल्स थोड़े से फट रहे हैं, मैं इसे थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ क्योंकि ये फ़ोटो इतनी अच्छी क्वालिटी की है नहीं। लेकिन बेसिकली अभी मैं सिर्फ आपको बेसिक सा बताऊंगा कि ये क्विक सिलेक्शन टूल का काम क्या होता है। तो क्विक सिलेक्शन टूल आपने सेलेक्ट करा, अब हमें ये समझे ये सेलेक्ट करना है। कंट्रोल प्लस से जूम इन होता है, कंट्रोल माइनस से जूम आउट होता है। हम जूम इन करके हम आ गए इस पर। ये फ़ोटो की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, लेकिन खैर अगर हमें सिर्फ ये ब्लू वाला पार्ट इसका अगर सेलेक्ट करना है तो हमने ये सेलेक्ट करा, ये खुद ही से जो है ना क्विक सिलेक्शन टूल कलर के बेसिस पे डिफ्रेंशिएट करता हुआ ये सेलेक्ट कर लेगा। अब हमें समझे पूरा फ्लावर ही सेलेक्ट करना है तो हमने ये देखें खुद ही से इसने पूरे जो जो ग्रीन पार्ट्स थे, फिर आप उसे रिफाइन कर सकते हैं बाद में जाके ये ऐसे कर करके, लेकिन वो एक अच्छा मतलब खुद ही से उसे आइडिया हो जाता है कि उसे क्या क्या सेलेक्ट करना है, क्या क्या छोड़ना है। फिर आपने राइट क्लिक करके आप चाहें तो उसे कट कर लें, कॉपी कर लें। अभी वो कट इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट शायद होगा, अभी आप इसे रजिस्टराइज कर दें तो ये हो जाएगा कट भी, राइट, ये कट का ऑप्शन भी आ गया।
तो बेसिकली ये ये भी सिलेक्शन के लिए होता है, लेकिन ये इस तरीके से सिलेक्शन के लिए होता है। तो ये सारे सिलेक्शन टूल्स हैं। डिपेंड करता है कि आपका काम क्या है, आप उस हिसाब से सिलेक्शन टूल वो करते हैं। मैजिक वांड टूल जो है वो भी कलर के बेसिस पे ही करता है, लेकिन ये जैसे मैग्नेटिक टूल था कि खुद से वो वो कर रहा था, इसका भी यही होता है। यहाँ से आप इसकी टॉलरेंस वगैरह सेट कर सकते हैं कि कितनी टॉलरेंस आपको चाहिए। ज़्यादा टॉलरेंस का मतलब होता है वो फिर बाकी कलर्स भी शामिल करना शुरू हो जाते हैं। जैसे अगर लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन है और आपने डार्क ग्रीन को सेलेक्ट करा और आपकी टॉलरेंस ज़्यादा है और आपने डार्क ग्रीन को सेलेक्ट करा तो वो लाइट ग्रीन अगर उसके आसपास है तो उसे भी सेलेक्ट कर लेगा। अगर टॉलरेंस बिल्कुल कम है, टॉलरेंस बिल्कुल बहुत कम है, टू है जैसे, तो आप अगर इस ग्रीन को सेलेक्ट करेंगे तो वो बिल्कुल बाकी भी वो शेड्स को सेलेक्ट नहीं कर रहा। अब मैं टॉलरेंस बढ़ा के दिखाता हूँ, देखा, अब उसने सारे ग्रीन आसपास सेलेक्ट कर लिए। अगर थोड़ी सी टॉलरेंस और ज़्यादा होती तो वो और अच्छे से सेलेक्ट कर लेता। अच्छा, इसके अंदर फिर आप ये चार ऑप्शन होते हैं। ये होता है ऐड टू शेप, ये add to selection, subtract from selection, intersect with selection और ये न्यू सिलेक्शन। तो अगर हम ऐड टू सिलेक्शन करेंगे और इसे यहाँ पे क्लिक करते रहेंगे तो ये बाकी चीज़ें भी ऐड करता रहेगा सिलेक्शन में। जैसे अगर मैं अब यहाँ पे ये ग्रीन है और ये ब्लू है, तो अगर मैं ये होता मेरे पास तो वो क्या करता है कि ग्रीन को डीसेलेक्ट कर देता और ब्लू को सेलेक्ट कर देता। ये देखिए, ग्रीन को डीसेलेक्ट कर दिया, ब्लू को सेलेक्ट कर दिया। लेकिन अगर मैं ऐड टू सिलेक्शन करूँगा तो वो इस ब्लू के अंदर ग्रीन को भी उसने ऐड कर दिया। जैसे मेरे पास इसके अंदर क्या आ रहा था कि सिर्फ ये वाला पार्ट आ रहा था या सिर्फ ये वाला पार्ट आ रहा था। अब अगर मुझे इसके अंदर ऐड करना है इसको भी सिलेक्शन में, तो मैंने ये भी कर दिया यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद। <coughs> तो ये बेसिकली मैजिक वांड टूल का काम होता है। अच्छा, ये जो है क्विक सिलेक्शन टूल के अंदर भी आप जो है वो इसका ब्रश साइज़ वगैरह यहाँ से वो कर सकते हैं। या आपका, आपको ब्रश साइज़ क्या रखना है, हार्डनेस क्या रखनी है, हार्डनेस जितनी कम होगी, ये बेसिकली टॉलरेंस के एक तरीके से आप टॉलरेंस समझ लें, हार्डनेस जो होती है, स्पेसिंग और हार्डनेस जो है वो टॉलरेंस आप समझ लें। बाकी ये ऐड टू सिलेक्शन है, ये वही न्यू सिलेक्शन है और ये रिमूव सब्ट्रैक्ट फ्रॉम सिलेक्शन है। तो ये बेसिकली जो है वो इनका वो होता है, ये, ये सारे ये सिलेक्शन टूल्स हैं। और इसके अलावा और भी सिलेक्शन टूल्स हैं जो कि आगे नीचे आएंगे मेरे ख्याल से, लेकिन आपका अंदाज़ा आपको हो जाएगा जैसे जैसे आप काम करते रहेंगे कि आपको अभी अपने काम के हिसाब से कौन सा सिलेक्शन टूल यूज़ करना है। ये तो फिर बेसिक क्रॉप टूल है, अगर आपको कुछ क्रॉप वगैरह करना हो। अभी हमने सिलेक्शन ये वाली बनाई हुई है इसलिए इसका पूछ रहे हैं। अभी फ़िलहाल मैं इसे डीसेलेक्ट कर देता हूँ।
और इस इमेज को हटा देता हूँ। ये क्रॉप टूल है क्रॉप करने के लिए। ये फ्रेम टूल है, ये इसका एज सच इतना ज़्यादा काम नहीं होता, ये बेसिकली उसके लिए बस काम आता है। जैसे हम पिछली क्लास के अंदर हमने वो देखा था कैनवा के अंदर जो पीछे उसके हम एडजस्ट जो कर रहे थे, बैकग्राउंड जो एडजस्ट कर रहे थे, लेकिन वो एक ही पोर्शन में एडजस्ट हो रहा था, ये उसके लिए काम आता है। ये आई ड्रॉपर टूल है, ये अगर आप इसे सेलेक्ट करेंगे और कहीं पे भी क्लिक करेंगे तो आपको उसका कलर बता देगा और यहाँ पे आपके इसके अंदर उसे सेलेक्ट भी कर लेगा उसी कलर को। जैसे अगर ये मैंने करा, ये इसने ब्लैक कर दिया यहाँ पे। जैसे अगर मुझे समझे इसका कलर मैं पहले चेंज कर देता हूँ, फिर मैं आपको इसका और डिटेल में बताता हूँ। समझे ये एक ऑब्जेक्ट है और इसका कलर जो है वो ये है, और मुझे फ़िलहाल कलर नहीं पता कि इसका क्या है, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि जो मेरा ऑब्जेक्ट है, जो मेरा ऑब्जेक्ट है उसी कलर का मैं टेक्स्ट भी लिखूँ यहाँ पे। तो या मुझे, मैं इसका कलर सिर्फ पता करना चाह रहा हूँ, टेक्स्ट पे तो हम बाद में आएंगे, मैं इसका सिर्फ कलर पता करना चाह रहा हूँ। तो मैंने यहाँ पे सेलेक्ट करा, इसने मुझे बता दिया कि इसका कलर क्या है, एग्जैक्ट कोड जो है इसका वो ये बता देता है। हीलिंग ब्रश टूल जो है, ये healing spot healing brush tool है, ये हीलिंग ब्रश टूल, ये बेसिकली सारे एक जैसे ही होते हैं। स्पॉट हीलिंग ब्रश टूल और हीलिंग ब्रश टूल के अंदर फ़र्क ये होता है कि इसके अंदर आप पूरी सिलेक्शन पहले कर लेते हैं, स्पॉट हीलिंग ब्रश टूल के अंदर आप एक एक करके डॉट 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 करके सेलेक्ट करते हैं। जैसे आपके पास ये आ रहा होता है ना, ये इस तरीके से ये शो हो रहा होता है। अभी तो शो नहीं हो रहा है क्योंकि ये आता है फ़ोटो एडिटिंग के वक्त, ये इलस्ट्रेशन के वक्त नहीं आ रहा होता इतना, ग्राफिक डिज़ाइनिंग में इसका इतना काम नहीं होता, लेकिन ये फ़ोटो एडिटिंग के वक्त ज़्यादा आ रहा होता है। जैसे ये अभी ये दिखा भी रहे हैं कि ऐसे किसी के इस पर कोई दाग है तो वो हील कर देगा उसे। ये ब्रश टूल है, ये बेसिकली ये भी फ्री हैंड के लिए होता है। जैसे अभी हमें इसके ऊपर कुछ जैसे ड्रॉ करना है तो हमने इससे ये बना लिया, ये फ्री हैंड के उसमें काम आता है। क्लोन स्टैम्प टूल जो है ये भी फ़ोटो एडिटिंग के उसके अंदर ज़्यादा आता है। ये अगर आपको एक ही ऑब्जेक्ट क्लोन करना हो कि आपको एक ऑब्जेक्ट है आपके पास ये और आपको ये यहाँ इस यहाँ पे भी यही बनाना हो तो आपने यहाँ पे सेलेक्ट करा और आप यहाँ पे करेंगे तो बना देगा, लेकिन ये फ़ोटो एडिटिंग के वक्त काम आता है, ये इसके अंदर <coughs> ग्राफिक डिज़ाइनिंग में इसका इतना काम नहीं होता। ये हिस्ट्री ब्रश टूल है, ये बेसिकली आपको बता देगा कि अगर आपने कोई ऑब्जेक्ट रिमूव करा है तो उसे दिखा देगा कि पहले यहाँ पे क्या था। इसका इतना काम नहीं होता। ये सारे ये जो टूल्स हैं ये बेसिकली यहाँ से लेके ये सारे फ़ोटो एडिटिंग के ज़्यादा हैं, ग्राफिक डिज़ाइनिंग में इनका इतना काम नहीं है। ये फिर इरेजर टूल है या background eraser tool, magic eraser tool, ये बेसिकली इनका काम एक जैसा ही होता है, ये ऑब्जेक्ट रिमूव करने के लिए होते हैं। इरेजर टूल तो बिल्कुल बेसिक सा है कि ऐसे अगर हमने इसे इरेज किया, अभी हमने क्योंकि ये सेलेक्ट करा हुआ है, लेयर ये वाली सेलेक्ट करी है तो इरेज भी इसी को कर रहा है।
अगर हमने इसे सेलेक्ट कर लिया, इस इलिप्स को, और इसे इरेज करना चाहा तो वो जितना भी इरेज करना होगा इससे इरेज कर लेगा। बाकी इनका इतना काम होता नहीं है, ये वो अगेन फिर इन, इनका जो है वो उसमें ज़्यादा काम आता है फ़ोटो एडिटिंग के वक्त। ये ये ज़ाहिर सी बात है उस कलर के बेसिस पे इरेज करता है। जैसे ये मैंने बस सेलेक्ट कर लिया लेयर सेलेक्ट करने के बाद ये मैंने इसे ये मैंने इसे सेलेक्ट करा तो ये आपको हट, ये हट गया। क्योंकि इसका बेसिकली काम जो होता है मेनली वो कलर के बेसिस पे डिफ्रेंशिएट करता है, जैसे ये कर रहा था। जितने भी मैग्नेटिक टूल्स हैं ना ये वो उसकी तरह काम करेगा। Gradient tool, paint bucket tool, paint bucket tool तो पेंट प्रोग्राम में भी होता था। पेंट बकेट टूल बस फिल कर देता था कोई भी कलर बैकग्राउंड के अंदर, ये जैसे इस यहाँ पे कर दिया इसने। ग्रेडियंट टूल जो है वो ग्रेडियंट जैसे यहाँ से यहाँ तक, अब ये रेड टू वाइट कर देगा ग्रेडियंट। यहाँ पे क्योंकि शो हो रहा है, यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं ग्रेडियंट अपना। लेकिन ये बेसिकली ये किसी भी उसमें मैं इस डायरेक्शन में अगर मैं करना चाहूँ तो इस डायरेक्शन में हो जाएगा, मैं इस डायरेक्शन में करना चाहूँ तो अब ऊपर से नीचे रेड टू वाइट होगा, ये स्लांटेड उसमें ऐसे। यहाँ पे मैं चाह चाहूँ तो वो भी चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पे आके ये मुझे क्या कलर सेलेक्ट करना है, ये मैं यहाँ से कलर्स वगैरह सेलेक्ट कर सकता हूँ। ये बेसिकली इस तरीके से मैंने इसके अंदर ज़ाहिर सी बात है और डिटेल में हम बाद में बात करेंगे, इसका फिर भी शायद काम आए आपको आगे, लेकिन ये इस तरीके से बेसिकली ग्रेडियंट के लिए यूज़ होता है। ये blur tool, sharpen tool, smudge tool, ये भी फ़ोटो एडिटिंग में काम आते हैं। ये नाम से पता चल रहा है, ये बस ब्लर कर देता है चीज़ों को। तो ये ये हम जब फ़ोटो एडिटिंग, अगर हम फ़ोटो एडिटिंग की तरफ आए तो मैं फिर आपको इन्हें डिटेल में बताऊंगा। ये बेसिकली जो सारे टूल्स हैं ना, इनका मैं बाद में बताऊंगा। ये dodge and burn tool, dodge tool ये रहा, बर्न टूल ये रहा। तो ये सारे जब ये पोर्ट्रेट एडिटिंग का काम आता है, डॉज एंड बर्न टूल जो होता है, तो इनका ऐसा जितना काम नहीं होता। जो हम अभी तक जो जिस पे काम कर रहे हैं, जो सारी इलस्ट्रेशन है उसके अंदर इन्हीं का काम आता है, ऊपर वाले टूल्स का, इनका नीचे वालों का इतना काम नहीं आता। ये पेन टूल होता है, पेन टूल भी सिलेक्शन के लिए होता है या किसी उसमें बनाने के लिए। ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड टूल होता है क्योंकि इसके अंदर आप सिलेक्शन को इस तरीके से चेंज कर सकते हैं।
लेकिन हम जो कर रहे होंगे, हम क्योंकि टेम्पलेट्स उठा रहे होंगे और उस पर एडिटिंग कर रहे होंगे, तो पेन टूल जो है वो उसका इतना काम नहीं आ रहा होगा। हम सिलेक्शन के लिए ऊपर वाले टूल्स यूज़ कर रहे होंगे, लेकिन ये पेन टूल जो होता है वो, वो भी बेसिकली एक तरीके से सिलेक्शन करने के लिए या कोई पाथ बनाने के लिए ही काम आता है। ये फिर आता है टेक्स्ट टूल, ये ज़ाहिर सी बात है हम यूज़ कर रहे होंगे। ये vertical type tool, horizontal type tool और ये टेक्स्ट टूल बेसिकली जो होता है जो हम जो यूज़ कर रहे होंगे वो हॉरिजॉन्टल टाइप टूल होगा, क्योंकि हम हॉरिजॉन्टली लिख रहे होंगे, वर्टिकली इतना काम आएगा नहीं। लेकिन ये बेसिकली यहाँ से आपने टेक्स्ट को ऐड करना है, ये टेक्स्ट ऐड हो गया। अब इसकी प्रॉपर्टीज जैसे कि मैंने कहा था कि ऊपर आ रही होती हैं किसी भी उसकी, तो यहाँ से आपने फ़ॉन्ट स्टाइल आप चेंज कर सकते हैं कि आपको कौन सा फ़ॉन्ट रखना है। यहाँ पे सारे फ़ॉन्ट्स आ रहे हैं। ये बेसिकली अगर आपके पास वो है अलग अलग हैं कि स्ट्रॉन्ग, बोल्ड या रेगुलर, वो यहाँ पे आ रहे होंगे। ये साइज़ यहाँ पे आ रहा होगा, ये सॉरी स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग बोल्ड और वो सब यहाँ पे आ रहे होंगे। ये जो होते हैं ये सारे अलग अलग अगर आपके पास फ़ॉन्ट के स्टाइल्स हैं तो वो यहाँ पे आ रहे होंगे, बाकी यहाँ पे आ रहे होते हैं। ये फिर बेसिकली हमें इसका भी इतना काम नहीं होता है, लेकिन ये अलाइनमेंट के लिए यूज़ होता है। यहाँ पे आपका आ गया फ़ॉन्ट कलर, ये आ गया। अगर आपको इसे मैं आर्क, ये इस तरीके से अगर आपको किसी लोगो है कोई और सर्कल के अराउंड आपको करना है तो आप उसका एक और तरीका भी होता है, पेन टूल से भी हम कर सकते हैं, वो मैं लोगो डिज़ाइनिंग के वक्त बताऊंगा अगर आपको पेन टूल से करना हो। लेकिन आप यहाँ से भी अगर आपको किसी सर्कल के अराउंड लिखना है कोई टेक्स्ट तो आप वो यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अभी तो हमें नहीं करना तो हम कैंसिल कर देते हैं। वैसे ये यहाँ पे यहाँ से कर सकते हैं। बाकी इसका इतना वो नहीं है। यहाँ पे फिर ये इसे ओके कर देते हैं। अगर अभी हम इसे सेलेक्ट करें और यहाँ पर आएँ तो यहाँ पे बेसिकली इसकी वही सारी आ रही होंगी प्रॉपर्टीज़, लेकिन थोड़ी ज़्यादा डिटेल में। और ये पैराग्राफिंग के लिए होता है, लेकिन हम इस पर इतना काम नहीं करेंगे क्योंकि हमारा एज सच इतना ज़्यादा लिखने का काम नहीं होगा। हमारा ये तब काम आता है जब आप कोई पोस्टर बना रहे हो जिसके अंदर ज़्यादा लिखना हो, लेकिन हम हम मतलब इतना हमारा इस पर हम आएंगे नहीं क्योंकि हमारा उससे रिलेटेड इतना वो ज़्यादा टेक्स्ट वगैरह वैसे भी पोस्टर्स पे अच्छे समझे नहीं जाते हैं। लेकिन अगर वैसे हो तो अगर इन केस हमने कोई पोस्टर डिज़ाइन करा उसके अंदर टेक्स्ट ज़्यादा हुआ तो फिर हम पैराग्राफ टूल, ये पैराग्राफ पे भी आ जाएंगे टेक्स्ट टूल के अंदर। ये भी बेसिकली फिर path selection tool, direct selection tool, इनका कोई काम नहीं होता। इनका काम होता है ये जो है rectangular tool, ellipse tool, polygonal tool, ये सारे इनका, ये रेक्टेंगुलर टूल वही रेक्टेंगल बनाने के लिए काम आता है। और इनका हमारा काम आएगा जब हम लोगो डिज़ाइन कर रहे होंगे। तो ये बेसिकली शेप के लिए होते हैं, सिलेक्शन के लिए भी हो सकते हैं, लेकिन हम जो है वो बेसिकली शेप के लिए इन्हें यूज़ कर रहे होंगे। लाइन टूल, ये सारे वही हैं जो आपको एलिमेंट्स जो कैनवा दे रहा था वो बेसिकली यहाँ पे हम खुद से बना रहे होंगे।
बाकी ये मूव टूल होता है, ये हम अभी जूम इन तो हुए हुए नहीं है और इसका ऐसा जितना काम होता भी नहीं है। ये जो हैंड टूल जो होता है वो बेसिकली उसके लिए होता है, इधर से उधर मूव करने के लिए, इधर से उधर जाने के लिए। तो ये सारे टूल्स थे। इनमें ज़ाहिर सी बात है थोड़ा सा ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है ये कैनवा से, लेकिन फिर जब हम कुछ डिज़ाइन कर रहे होंगे तो फिर आपको अंदाज़ा होगा कि ये फ्लेक्सिबिलिटी भी ज़्यादा दे रहा होता है। आपके पास ज़्यादा कंट्रोल होता है कि आप क्या चीज़ें चेंज कर सकते हैं, क्या चीज़ें चेंज नहीं कर सकते, तो ये ज़्यादा कंट्रोल दे रहा होता है। तो अब हम अगली जो हमारी वीडियो होगी वो उस पर होगी कि हम कुछ डिज़ाइन कर रहे होंगे तो कहाँ से टेम्पलेट उठाना है, क्या करना है, वो सारा फिर मैं उसमें आपको एक्सप्लेन करूँगा।